So, सबसे पहले गुरु, आज 2023 में गुरु का रोल क्या है?
गुरु का रोल जब से सृष्टि बनी है, जब से पृथ्वी बनी है, जब से ब्रह्मांड बना है, तब से ही गुरु बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं। जहाँ तक ऋषियों को, मुनियों को, देवताओं को भी गुरु की ज़रूरत पड़ी। और 2023 आज का युग ऐसा है कि साइंस अपनी बहुत गति से चल रही है। साइंस ने हमें बहुत कुछ दिया है। मेडिकल में हम बहुत आगे पहुंच गए हैं, पहुंच रहे हैं। दुनिया के जो सुख हैं वो day by day, day by day हम बहुत आगे बढ़ रहे हैं। आज आप देखें, आप हज़ारों मील दूर बैठे हैं, किसी भी देश में बैठे हैं, उस देश में बैठे-बैठे आप अपने घर को क्लीन कर सकते हो, ऑर्डर दे सकते हो, आप घर का टेम्परेचर ऊपर नीचे कर सकते हो, घर की लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो, घर के कैमरे चेक कर सकते हो, कौन आ रहा है जा रहा है चेक कर सकते हो, कितनी बार घर की बेल हुई आपको सिक्योरिटी सिस्टम बताता है। इसके बावजूद दोस्तों हम बहुत अकेले हैं, अंदर से अकेले हैं। लगता है कि कुछ कोई कमी है, उस कमी को केवल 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 गुरु ही दूर कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में, आप जीवन को एंजॉय कैसे करें, आप जीवन में सभी, सभी रूप से प्रोग्रेस कैसे करें, जीवन में जिसके लिए हमें भगवान ने भेजा है उस ड्यूटी को कैसे पूर्ण करें, जीवन में पूर्ण कैसे हों, जीवन में कष्टों का, बीमारियों का मुकाबला कैसे करें, जीवन को जिएं कैसे, इस सब में आपको गुरु की बहुत ज़रूरत है। वैसे तो प्रत्येक क्षेत्र के आपके अपने अपने गुरु हैं, पर मैं आध्यात्मिकता की बात कर रहा हूँ। आध्यात्मिकता में कैसे आगे बढ़ना है, आध्यात्मिकता में कैसे उस परमपिता परमात्मा से बात करनी है, ये केवल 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 गुरु ही कर सकते हैं और गुरु, गुरु की कृपा से ही मिल सकते हैं। मुझे लगता है अपनी कोशिश से नहीं।
और सबसे बड़ा जो लोगों का क्वेश्चन होता है कि guru को ढूंढना कैसे है, क्योंकि पहले सोर्सेस बड़ी लिमिटेड थी, लोगों को लोगों को पता चलता था उस शहर में ये guru आए हैं, चलो जाके सुनते हैं, मिलते हैं। और अभी वो शहर आपके हाथ में बेसिकली फ़ोन के थ्रू आप किसी को भी सुन सकते हो, पढ़ सकते हो। और जितनी ज़्यादा सप्लाई होगी उतनी कन्फ्यूजन भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये कैसे पता चले किसको सुने, और अगर दस को सुन रहे हैं उसमें से अगर guru चुनना है तो किसको चुने?
इसमें बेटा बहुत बड़ी बात आपने पूछी है। हम guru को कैसे ढूंढें, सबसे कठिन कार्य है। guru हमें ढूंढ लें, सबसे आसान कार्य है। guru के लिए शारदा तिलक एक हमारा बहुत बड़े ग्रंथ है, उसमें कुछ चीज़ें कही हैं और मैं अपने अनुभव की बात भी कहता हूँ कि जहाँ चमत्कार होते हों, जहाँ टेम्परेरीली कुछ ऐसा होता हो, जादू की तरह होता हो, तो वहाँ आपको नहीं जाना चाहिए, वहाँ आपको सही मार्गदर्शन नहीं मिल पाएगा। आप जहाँ जाएं, आपको लगे कि मैं अपने guru को सब कुछ कह सकता हूँ, सच में guru मेरी माँ भी है, guru मेरा पिता भी है, guru मेरा सखा भी है, guru मेरी सखी भी है, guru मेरा भगवान भी है। जब ऐसा लगे कि मैं तो इस व्यक्ति को कुछ भी कह सकता हूँ, ये व्यक्ति मेरा अपना है, मेरे से कभी नाराज नहीं होगा, मेरा कभी भी फायदा नहीं उठाएगा, मुझे ब्लैकमेल नहीं करेगा, मेरा सदा भला सोचेगा, इसको मैं अपनी बात कह सकता हूँ। जैसे ही आप किसी व्यक्ति के पास जाएं, आपको कुछ कहना ना पड़े, आपके सब जवाब मिल जाएं तो आपके गुरु हैं, जिनके चरणों में जाने से शांति का अनुभव हो, शालीनता का अनुभव हो, आपको लगे मैं अपने घर आया हूं, वो आपके गुरु हैं। दोस्तों, आप जीवन जीने के लिए आए हो, आप एक इंजीनियर हो, आप पूरी दुनिया की कायाकल्प कर सकते हो। तो जो गुरु आपको सिखाएं कि तूने कैसे अच्छा इंजीनियर और बनना है, और बड़ा व्यक्ति कैसे बनना है, तूने अच्छा पिता कैसे बनना है, तूने अच्छा भाई कैसे बनना है, तूने अच्छा बेटा कैसे बनना है, तुम्हें ऐसी माँ कैसे अच्छी बनना है, अच्छी पत्नी कैसे बनना है, वो आपके गुरु। अभी आज तक, आज सॉरी, आजकल एक फैशन सी स्थिति है, कड़वी बात है लेकिन सच्ची बात है। बहुत से लोग सिखाते हैं कि धन का लोभ नहीं रखना चाहिए, धन का त्याग करना चाहिए, सुखों का त्याग करना चाहिए। दोस्तों, त्याग हो नहीं पाता ना, फिर आप आध्यात्मिकता में रहते हैं ना आप भक्ति में रहते हैं, ना आप भौतिकता में रहते हैं। जो गुरु आपको पूर्ण रूप से सक्सेस होने की बात कहें, धन है तो धन की कृपा होगी तो आप दान पुण्य कर पाएंगे, सुख होंगे तो लोगों को सुख बांट पाएंगे। अगर आपके पास कुछ नहीं है तो कैसे दान पुण्य करेंगे? गुरु आपके अंतर में छिपी हुई शक्ति को बाहर निकालें, आपके अंतर में छिपी हुई काबिलियत को बाहर निकालें, वो आप, वो आपके गुरु हैं। और एक बात मैं और कहूँगा लास्ट में, अगर दोस्तों, अगर बेटा आपने अपने गुरु से कुछ लेना है तो गुरु की शर्तों पे लेना पड़ेगा। गुरु अपने आप को चेंज नहीं करेगा। जब आपका, आपकी श्रद्धा बन गई, आप उनके चरणों में समर्पित हो गए तो फिर जैसा कहते हैं वैसा चलना, फिर उन्हीं का हो जाना, उन्हीं के चरणों में चले जाना। और आपका जो भी बाहरी आडंबर है, आप कितनी बड़ी पोस्ट पे हो, कितने बड़े शहंशाह हो, कितने बड़े भगत हो, कितने बड़े धनी हो, जब guru के पास जाना, guru की कुटिया पे जाना, guru के महल में जाना, guru के आश्रम पे जाना, guru के चरणों में जाना, उन सबको छोड़ देना कि guru मैं आ गया तेरे पास, तेरा ही हूँ, जो करना कर ले। एक कबीर साहब का दोहा है ना कि guru को कहते हैं कि मैं तो मिट्टी की तरह हूँ, तू कुम्हार है, जैसा चाहेगा मुझे बना देगा, मुझे गमला बना देगा, मुझे घड़ा बना देगा, मुझे कुछ और खिलौना बना देगा, जो तेरा दिल करता है। जब ऐसी समर्पित भावना आ जाए तो guru आपको बहुत प्यार करेंगे और आपको guru मिल जाएंगे।
और इस Guru पूर्णिमा के लिए कोई मैसेज जो सुन रहे हैं सारे?
Guru पूर्णिमा की आपको बहुत बहुत बधाई। Guru पूर्णिमा, व्यास पूर्णिमा, ये एक ऐसा दिन है दोस्तों, ये आपके जीवन में कायाकल्प का दिन है। ये बेटा जीवन में अपने आप को नई शुरुआत करने का दिन है। कोई गलतियां हो गई हैं, उन गलतियों के लिए माफ़ी मांगने का दिन और उसी टाइम उसी क्षण जीवन में आगे बढ़ने का दिन। और आध्यात्मिकता के लिए सच में इससे और बड़ा कोई दिन नहीं है। ये ऐसा दिन है जिसमें आप guru से उस, उससे सब कृपाएं ले सकते हो, सब आशीर्वाद ले सकते हो। पर एक ही बात है कि guru के साथ जहाँ से कनेक्शन हो जाना चाहिए। जिस दिन आपका guru के साथ जहाँ पे कनेक्शन हो गया, guru के साथ जहाँ से कनेक्शन हो गया, guru के साथ आप एक हो गए, तो बात बन जाएगी। इस Guru, Guru पूर्णिमा से शुरुआत करें। ये Guru पूर्णिमा जो भी आपके guru हैं उनकी आप पे कृपा हो। और मेरे विचार से मैं कहूँगा कि आप कोई व्यापार करते हैं तो उस बिजनेस में इतना आगे निकल जाएं, इतना आगे निकल जाएं कि आप देश का, विश्व का भला कर पाएं, विश्व में, देश में आपका नाम हो।
और साथ में आप अपने साथ भी एक मुलाकात कर लें, आपको अपनी भी समझ आ जाए। आप बहुत बड़े आदमी हो, आपको भगवान ने स्पेशल भेजा है, आप जैसा कोई भी दूसरा व्यक्ति दुनिया में नहीं है। अगर आप इस Guru पूर्णिमा में ठान लेते हो, आप अपना पूरा संकल्प कर लेते हो, आप चाहते हो कि मेरा नेक्स्ट Guru पूर्णिमा से पहले ऐसा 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 होना चाहिए, तो हो जाएगा। पर उसके लिए आपको अपने साथ बहुत ही ऑनेस्ट होना पड़ेगा, अपने साथ बहुत ईमानदार होना पड़ेगा और उस ब्रह्मांड के घर में, उस Guru के घर में, उस यूनिवर्स में, उस ईश्वर के घर में ना तो कोई मेल है ना फीमेल है, ना गरीब है ना अमीर है, ना ना एजुकेटेड है ना अनएजुकेटेड है, ना छोटा है ना बड़ा है। आप जितने Guru पूर्णिमा को खाली होके जाएंगे Guru के पास, Guru के चरणों में, जितने खाली होके जाएंगे उतना आप भर के आएंगे। अभी ऐसा देखा मैंने, Guru कुछ कह रहे हैं अपने शिष्यों को, कोई मंत्र दे रहे हैं, कोई प्रवचन दे रहे हैं, तो कुछ लोग उसी टाइम गूगल करके देख रहे हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है, ये Guru ठीक कह रहे हैं कि गलत कह रहे हैं। जो बातें दोस्तों ग्रंथों में नहीं लिखी हैं वो Guru आपको कहते हैं कि Guru के वाक्य से ग्रंथ बनते हैं, Guru के प्रवचनों से ग्रंथ लिखे जाते हैं, Guru की वाणी से बड़े-बड़े ग्रंथों की रचना होती है। और Guru जब कहते हैं उनको ऊपर से वाणी आती है, उनको भी पता नहीं होता क्या बोल रहे हैं। तो Guru के चरणों में पूर्ण रूप से समर्पित होके जाएं, सरेंडर होके जाएं। हजारों लाखों मंत्र हैं, जैसे एक बहुत बड़ा मेडिकल स्टोर है, तीन चार मंजिल का स्टोर है, मेडिसिन ही मेडिसिन भरी पड़ी है।
कितने लोग उसमें काम कर रहे हैं, पर आपके लिए कोई डॉक्टर ने मेडिसिन लिख के दी है तो ढूंढ रहा है, वो आपके लिए वही काम करेगी। डॉक्टर उस टाइम गुरु है, वो बीमारी बता रहा है ना। तो आपको भी जो गुरु कह रहे हैं उसी बात को देखना ध्यान से, उसी बात को सुनना। आपके लिए कोई बेटा और बात हो सकती है, ए के लिए कोई और हो सकती है, बी के लिए कोई और हो सकती है, सी के लिए कुछ और हो सकती है। जैसे आपकी ध्यान की स्थिति बहुत बहुत अच्छी है, आप सहज भाव से ध्यान करते हो, तो आपको कुछ और बेटा कहा जा सकता है ना, और जो नया बंदा आया उसको कुछ और कहा जाएगा। और कोई कितने साल का गलत साधना कर रहा है उसको बोलेंगे तो साधना बंद कर दे अभी। पर मैं आपसे फिर एक प्रार्थना करता हूँ गुरु पूर्णिमा के लिए कि आपको पूर्ण रूप से सुख भोगने का हक है, आपको भौतिकता को एंजॉय करने का हक है और भौतिकता से आध्यात्मिकता तक जाने का हक है। जैसे ओशो कहा करते थे, बहुत अवतार पुरुष हुए, कि काम से राम तक पहुंचा जा सकता है। तो आप भौतिकता को भोगते भोगते, दुनिया के सब भोगते भोगते भगवान तक जा सकते हो, भगवान से मोक्ष तक जा सकते हो। तो पर अपने आप के साथ झूठ ना बोलें, अपने आप के साथ सच बोलें और अपने संकल्प, अपने गोल रखें। जैसे नए साल में रखने का प्रचलन है संकल्प, अभी आप गुरु पूर्णिमा में रखें। और कैसे करना है, क्या करना है, आपके गुरु आपको बताएंगे, समझाएंगे। गलतियां हुई पास्ट में, तो गुरु बड़े दयालु कृपालु होते हैं। मेरे गुरु तो बहुत दयालु हैं, आज भी हैं वो, आज भी कृपालु हैं। गलतियों को क्षमा करके नया जीवन दे देते हैं। पर अगर आप निश्चित रूप से गुरु की शरण में हो, गुरु के प्यार में हो, गुरु के इश्क में हो, तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। माँ करे, भगवान करे कि गुरु की आप पे बहुत कृपा हो, आप आगे बढ़ें, प्रोग्रेस करें।